लोटस सायरवेदा इंडिया में आपका फिर से स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे थायरेट मरीजों की थायरेट में अगर इस चीज का सेवन करते हैं तो आपको थायरेट कंट्रोल में रहेगा और परफेक्ट आपका धीरी-दीरी थायरेट कम हो जाएगा तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो शरीर में थायरेट हार्मोन असंतलित होने पर थायरेट की बीमारी का खत्रा बढ़ जाता है इस बीमारी के लक्षणों को सही समय पर पैचान कर उचित इलाज लेने से आप जल्दी ठीक हो सकते हैं लेकिन लम्मे समय तक थायरेट की बीमारी में वीड ग्रास जूस यानि गिहूं के पौदे से बने जूस का सेबन करना बहुत फायदेमन माना जाता है इसका इस्तिमाल करने से आपके शरीर में रेड ब्लड सेल्स की संक्या भी बढ़ती है और यूरिक एसिट को कंट्रूर करने भी मदद मिलती ह है और अगर आपको डाइबिटीज है तो भी आपको फायदा होता है वीड ग्रास जूस दरसल कई पोसक तत्तों से बरपूर होता है और इसका सेवन निमित रूप से करने से आपको पर्याप्त पोसर मिलता है अभी मैं आपको बता रहा हूं थायरेट में वीड ग्रास जू आपकी परिशानी बर सकती है थायरेट ग्लेंड से जुडी परिशानियों को कंट्रोल करने के लिए वीड ग्रास का जूस बहुत फाइदेमन्द होता है वीड ग्रास जूस में एंजाइन मैगनिसियम कैल्सियम बिटामिन B, A, K, C, E और पोटीन समित कई ऐसे पोशक तत्व पाए जाते हैं जो थायराट की समस्रा में बहुत फाइदेमंद होते हैं थायराट की समस्रा में भी वीड ग्राश जूस का सेवन बहुत फाइदेमंद होता है wheatgrass juice में selenium की परयाप्त मत्रह होती है जो thyroid gland के कामकाज को ठीक रखने में बहुत उपयोगी माना जाता है इसके अलाबा नेमित रूप से wheatgrass juice का सेवन करने से आपके सरीर में thyroid hormone का स्राव ठीक धंक से होता है अगर आप wheatgrass juice का सेवन thyroid की समस्षण में कर सकते हैं तो आपको इससे फाइदा होगा तो thyroid में कैसे आपको wheatgrass juice का सेवन करना है अनि कैसे आपको खाना है पिना है तो मैं आपको बता रहा हूँ thyroid की समस्षण में रोग जाना एक glass एक ग्लास माना 200 मेल वीड ग्राज जूस का सेवन करना फायदे मन माना जाता है आप थायराइट से छुटकरा पाने और थायराइट गलेंड के कामकाज को ठीक रखने के लिए वीड ग्राज जूस का सेवन निम्यत रूप से सुबह या साम में किसी भी समय कर सकते हैं इसके अ वीड ग्राज जूस का सेवन आपके लिए फायदे मन है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप हमारे को कमेंट करके बताएं और वीड ग्राज का जूस आप लें सुबह लेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा तो कमेंट करें और आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब कर लें और बेल आइकोन की घंटी बजादें जिससे आने वाले हमारे सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें धन्यवाद